Hello brother and sister, welcome to our YouTube channel Learning By Interest. तो आज हम पढ़ेंगे methods of determination of strength, इनको डिटेल में, क्योंकि पिछली वीडियो में हमने पढ़ा तो था कि मास परसेंट सॉलिड को करता है और वॉल्यूम परसेंट लिक्विड को करता है, मास वॉल्यूम लिक्विड को करता है और ऐसे ही आगे सो एंड सो। पर हमको ये नहीं पता था कि ये आप बता कैसे रहे हो, ऐसे ही थोड़ी ना कि कोई भी आप कहो कि आ, ये सॉलिड को कर रहा है, ये लिक्विड को कर रहा है, ये गैस को कर रहा है, गैस का था ही मान लो, पर फिर भी कि सॉलिड को कर रहा है लिक्विड को कर रहा है, हम कैसे मान लें? हमको तो प्रूफ चाहिए, ऐसे थोड़ी ना हम ट्वेल्थ में आ गए, अब तो सब चीज़ का प्रूफ चाहिए हमको, लर्न करना पड़ेगा सारी चीज़ें, है ना। तो चलो समझना पड़ेगा। तो समझते हैं मास परसेंट कैसे है सॉलिड के लिए। तो mass percent is defined as the amount the amount of solute dissolve in hundred part of the solution is called mass percentage. क्या समझ आता है इससे आपको? क्या समझ आता है इससे? और ये भी आगे वाली line, it is specific for solid solution. इससे क्या पता लगता है कि the amount of solute, solute यानी कि जो कम मात्रा में होता है वो सॉल्यूट होता है, is dissolved in hundred part of the solution, मतलब सौ पार्ट ऑफ सॉल्यूशन में जो डिसॉल्व होता है छोटा सा नन्ना सा सॉल्यूट, उसी उसके जो रेशियो का परसेंट होता है उसी को कहते हैं मास परसेंट। इसका मैं डायरेक्ट फॉर्म में बताता हूँ आपको। डब्ल्यू ए होता है मास ऑफ सॉल्वेंट। देखो डब्ल्यू ए से ए डब्ल्यू मतलब डब्ल्यू ए से हम क्या डिफाइन करते हैं मास ऑफ सॉल्यूट। डब्ल्यू बी क्या होता है मास ऑफ सॉल्यूट, ठीक है, सॉरी सॉरी देखो डब्ल्यू ए से मास ऑफ सॉल्वेंट, सॉल्वेंट यानी कि जो क्वांटिटी ज़्यादा होती है और जो क्वांटिटी कम होती है उसको बोलते हैं सॉल्यूट। तो जो मास ऑफ सॉल्वेंट होता है उसको हम डब्ल्यू ए से रिप्रेजेंट करते हैं और जो मास ऑफ सॉल्यूट होता है उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं डब्ल्यू बी से, और इन दोनों का तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला बन जाता है mass percentage of B. B यानी कि बी क्या होता है, बी होता है यहाँ पर सॉल्यूट, तो बी क्या होता है डब्ल्यू बी अपॉन में W A plus W B into hundred. ये है डायरेक्ट फॉर्मूला, इसको आपको रट लेना है, एकदम रट लेना, समझ तो लिया ही है आपने कैसे होता है। देन आता है अपने पास मास वॉल्यूम परसेंटेज। तो मास वॉल्यूम परसेंटेज क्या होता है, वॉल्यूम के लिए सेम होता है ना, सेम चीज़ होती है, बस उसमें वी आ जाता है, तो वी ए या फिर वी वी अपॉन में V A plus V B into thousand, क्योंकि वॉल्यूम है ना, वॉल्यूम तो थाउजेंड में आता है, टेन टू पावर थ्री में रहता है, तो इसलिए थाउजेंड, ठीक है। तो mass volume percentage, mass volume percentage में क्या होता है, तो मास वॉल्यूम परसेंटेज में it is defined as a weight of solute in Gram per hundred M L of the solution is called mass volume. It is specific for liquid solution. ये सिर्फ लिक्विड सॉल्यूशन के लिए स्पेसिफिक है, इसके फॉर्मूले से पता लगेगा। देखो कैसे, वी ए यहाँ पर क्या है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट, यानी कि बड़े वाले आइटम का क्या वॉल्यूम, और वी बी क्या, डब्ल्यू बी क्या, डब्ल्यू बी है वी बी है, वी बी होगा ना, वी बी क्या है अपने पास, मास ऑफ सॉल्यूट, तो यानी कि छोटे वाले आइटम का मास, यानी कि डब्ल्यू बी ही है ये, तो डब्ल्यू बी है, ठीक है। तो और अपने पास ये W A plus W B है, अपने पास सॉल्यूशन इन वॉल्यूम, ठीक है। तो चलो अब क्या है फिर, तो फॉर्मूला और क्या है, तो यहाँ पर फॉर्मूला थोड़ी सी गलती है, डब्ल्यू बी अपॉन में V A plus V B into hundred, तो ये बन जाता है अपना फॉर्मूला मास वॉल्यूम परसेंटेज का। Then आता है अपने पास मोलैरिटी, ये है मोलैरिटी। अरे पिछले साल भी फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था पर समझ नहीं आया था, पर कोई बात नहीं, इस बार पढ़ते हैं, फर्स्ट चैप्टर में ही पढ़ते हैं और अच्छे से समझ में आएगा। देखो मोलैरिटी क्या होता है और मोलैलिटी क्या होता है, लीटी और रीटी, लिट्टी चोखा और रिट्टी चोखा में क्या अंतर है। देखो तो मोलैरिटी में क्या होता है, is defined as number of moles of solute dissolve in 1 litre of solution, it is represented by big M. तो ये जो है ना 1 लीटर, ये है ध्यान रखने वाली चीज़। ये इसको मैं और ज़्यादा कर देता हूँ डार्क। ये है 1 लीटर, ये है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें याद करने वाली, यानी कि फॉर्मूला सेम रहता है मोलैरिटी का, मोलैलिटी का फॉर्मूला सेम रहता है, बस एक चीज़ का अंतर रहता है। मोलैरिटी में जहाँ पर रीटी आ जाए वहाँ पर आपको वी लिखना है नीचे में, और जहाँ पर लीटी आ जाए जो कि हम नेक्स्ट पेज में पढ़ेंगे उसमें आपको क्या लिखना है, उसमें आपको वहाँ पर वो, वो लिखना है डब्ल्यू ए लिखना है, ठीक है। डब्ल्यू ए यानी कि mass of, mass of solvent, तो वो लिखना वहाँ पर आपको, क्योंकि वो होता है स्पेसिफिक फॉर सॉलिड, ये होता है स्पेसिफिक फॉर लिक्विड। देखो ना यहाँ पर, यहाँ से पढ़ लिया करो, अरे तो मैं यहीं से दे तो एक के पढ़ा रहा हूँ यार, यहीं से तो पढ़ रहा हूँ, है ना, तुम भी यहीं से चुपचाप पढ़ लिया करो, पता नहीं लगना चाहिए किसी को, ठीक है। चलो तो यहाँ इसका डायरेक्ट फॉर्मूला यहाँ पर ये लास्ट में बन चुका है, एम बड़ा वाला is equal to W B into thousand upon में एम बी इंटू we, ठीक है। वी होना चाहिए एम एल में, लीटर में लोगे तो वो अलग होगा, एम एल में लोगे तो वो अलग होगा। चलते हैं मोलैलिटी के पास, मोलैलिटी के पास टी तो पढ़ लिया, अब लीटी की बारी आ गई। तो लीटी के लिए हम फिर से आ गए। तो देखो लीटी क्या आता है, number of moles of solute dissolve in one K G और 1000 gram of solvent is called molarity.
तो देखो लीटी, लीटी, लिट्टी वाला लिट्टी है, लीटी वाला। तो देखो मोलैलिटी में क्या होता है कि एक हज़ार ग्राम या फिर एक के जी यानी कि मास, और इसकी फॉर्मूला में भी थोड़ा सा चेंज है। देखो ये देखो M is equal to W B into thousand upon में M B into W A, ठीक है। फिर उसके बाद आता है मोलैरिटी और मोलैलिटी का डिफरेंस यहाँ से आपको पूरा पूरा चेंज हो जाएगा, मतलब पूरा पूरा आपको क्लियर हो जाएगा, चेंज क्या क्लियर हो जाएगा आपको पूरा पूरा कि ये रीटी और लीटी में डिफरेंस क्या है। अभी तक जो मैं बता रहा था कि फॉर्मूला में यहाँ पर इसमें डब्ल्यू ए आ जाएगा, उस वाले में वी था यहाँ पर, और बाकी फॉर्मूला सेम है, डब्ल्यू ए या फिर डब्ल्यू बी अपॉन में एम बी इंटू थाउजेंड, ऊपर में थाउजेंड अपॉन में डब्ल्यू ए। तो यहाँ तक तो फॉर्मूला चेंज था, सेम था। और अब चलते हैं इसके डिफरेंस की तरफ। तो डिफरेंस क्या है इसका, difference between molarity and molality. तो लीटी और रीटी के बीच में डिफरेंस पढ़ लो जल्दी से, सीक्रेट बता रहा हूँ। अरे अभी पढ़ाऊंगा ना तो उससे पहले पढ़ लिया करो धीरे से, पता नहीं लगना चाहिए बस, ठीक है। तो मोलैरिटी क्या होता है? मोलैरिटी होता है number of moles of solute dissolve in one litre is called molarity. Number of moles of solute dissolve in 1 kg, 1 litre 1 kg को पकड़ लो और बस इसी में घुमाते रहो। तो डिसॉल्व करना है हमको क्या, मोल्स ऑफ सॉल्यूट को डिसॉल्व करना है। एक लीटर पानी, एक लीटर पानी लो, ठीक है, कोई एक सॉल्यूट ले लो, डिसॉल्व कर दो, अ, उसके मोल्स, ठीक है। और उसके बाद फिर एक, अ, के जी, एक के जी क्या लोगे फिर, एक के जी में कुछ आइटम ले लो, मास में कुछ आइटम ले लो और उसमें फिर कुछ डिजॉल्व कर दो, बस यही डिफरेंस हो जाएगा मोलैरिटी और लीटी में, ठीक है। It is specific for liquid solution, it is specific for solid solution. ये स्पेसिफिक होता है लिक्विड के लिए, ये होता है सॉलिड के लिए। सॉलिड के लिए क्यों? क्योंकि इसमें केजी आ जाता है, इसमें लिक्विड क्यों, इसमें लीटर आ जाता है। Its unit is mole per litre, इसकी है मोल पर केजी। अब वही तो लीटर और केजी का तो हेरा फेरी और कुछ नहीं है। Increase the temperature, decrease the molarity, increase, uh, no effect of temperature in molality. अरे भैया मास है, मास में कैसा टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ेगा? ये है ना, ये है लिक्विड, इसमें तो टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ेगा। इसमें क्या इफेक्ट, ए, अ, टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ता है? Increase the temperature, decrease the molarity. अगर इंक्रीज करोगे टेम्परेचर तो सॉल्युबिलिटी ऑफ जो सॉल्यूट होगा डिजॉल्व इन लिक्विड वो कम हो जाएगी। और उसके बाद आता है नॉर्मेलिटी, then equivalence मास जो इसका छोटा सा पार्ट है, उसके बाद आएगा पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है। तो चलो नॉर्मेलिटी क्या होता है? Normality is defined as a number of Number of gram equivalent of solute dissolve in one litre represented by बड़ा वाला एम, ये रिप्रेजेंट होता है छोटा वाला एम, यानी मोलैलिटी रिप्रेजेंट होता है छोटा वाला एम, ये होता है नॉर्मेलिटी होता है बड़ा वाला एम और एन, और मोलैरिटी होता है बड़ा वाला एम, ठीक है। तो ये होता है बड़े वाले एम से, इसमें कुछ नहीं डिफरेंस है, W B into thousand upon में ई, ई होता है इक्विवेलेंस मास इंटू we, यानी कि वॉल्यूम, वॉल्यूम है यानी कि किसके लिए होगा, स्पेसिफिक वॉल्यूम लिक्विड होगा, सीधी चीज़ है। वॉल्यूम जहाँ आ जाए यानी कि लिक्विड के लिए होगा, सॉलिड में कहाँ वॉल्यूम होता है, उसमें तो क्या होता है केजी होता है, है ना, ग्राम होता है, तो समझे। और इक्विवेलेंस मास क्या होता है, equivalence mass is defined as the mass of an atom और ion equals to the mass of 1 mole of hydrogen, 1 part of oxygen and 35.5 यानी कि क्लोरीन का 35.5 part of chlorine is called equivalence mass. अरे सिंपल सी बता रहा हूँ मैं, E is equals to M B upon में एन फैक्टर रन कर लो, एन फैक्टर यानी कि जो भी आएगा उसका एन फैक्टर निकाल के इसमें पुट कर दो, यानी कि 1 होगा तो 1, 2 होगा तो 2, 3 होगा तो 3, एन फैक्टर तो आप जानते ही होंगे, उसको इसमें फॉर्मूले में पुट कर दो। एम बी यानी कि क्या, एम बी क्या होगा यहाँ पर, एम बी यानी कि, अ, एम क्या होगा, देखो देखो डब्ल्यू ए था अपने पास, मास था, ठीक है, एम क्या होगा, वेट होगा, तो वेट ऑफ सॉल्यूट कि बी तो सॉल्यूट रिप्रेजेंट करता है ना, देखो ना mass of an atom ion equals to the mass of 1 mole of hydrogen या फिर वो सब है, है ना, समझ गए, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पेज। बिना एग्जाम्पल के समझ आ गया क्या? नहीं आया होगा ना, इसीलिए तो एग्जाम्पल भी लाए हैं यार आपके लिए। देखो तो एन फैक्टर फॉर एसिड क्या होता है, एच प्लस को हमको इसको number of H plus ions हमको चाहिए होते हैं, या फिर जिसको बोलते हैं बेसिसिटी। तो देखो सबसे पहले 1 प्लस, जैसे देखो इसका C H three C O O H या फिर ई हम, हम निकालते हैं, एच सी एल का निकालते हैं, एच सी एल का निकाल सी एल में हम देखेंगे सबसे पहले हाइड्रोजन को। तो देखो हमको निकालना क्या है, एसिड का। तो एसिड क्या होता है, एच सी एल में हाइड्रोजन यानी कि एच प्लस चाहिए ना हमको। देखो यहाँ पर लिखा ना number of H plus ions, तो मतलब कि हम हाइड्रोजन को ले लेंगे, ठीक है। अब ले लिया हमने हाइड्रोजन को, तो हाइड्रोजन का, अ, नंबर क्या होता है, मतलब कि मास कितना होता है, 1, तो one plus thirty five point five upon में 1, ठीक है, ऐसे करना है। तो यहाँ पर आ जाए 36.5, ऐसे करना है सिंपल। ऐसे ही H two S O four का हमने ले लिया तो ये आ गया, समझ गए। हमको उसका मास दिखना है और मल्टीप्लाई कर देना उसके एटॉमिक नंबर से, बस सिंपल, कुछ नहीं करना, ठीक है। ऐसे एन फैक्टर हम निकाल सकते हैं। बेस के लिए क्या चाहिए हमको, ओ एच का चाहिए वही चीज़, और उसके बाद सॉल्ट के लिए क्या चाहिए, moles molecules, molecular mass of salt upon में नंबर ऑफ कैटायन। कैटायन जो होते हैं, जो कि नंबर्स होते हैं जो आगे लगे होते हैं, उन्हीं को बोलते हैं कैटायन। तो उनका हमको क्या, अ, चाहिए होता है, नंबर चाहिए होता है, जो भी उनमें नंबर दिया रखा है, ठीक है। अब चलते हैं हम किस पे, अब चलते हैं हम मोल फ्रैक्शन, जिसको हम डिपिक्ट करते हैं इस सिंबल से। देखो कैसे होता है ये सिंबल, सबसे पहले तो ऐसे बनाओ एक डंडा, ठीक है, उसके बाद फिर ऐसे करके एस टाइप में, पर हल्का ऐसा होना चाहिए, पूरा ऐसे नहीं, हल्का ऐसे करके बना दो। तो ये होता है मोल फ्रैक्शन का सिंबल, ठीक है। मोल फ्रैक्शन क्या होता है, मोल फ्रैक्शन इससे समझते हैं एन ए यानी कि number, number of moles of solute या फिर सॉल्वेंट, यहाँ पर क्या है सॉल्वेंट है, अपॉन में नम, टोटल नंबर ऑफ मोल्स यानी कि N A plus N B. यहाँ पर एन ए एन बी क्या है, देखो एन ए क्या होता है number of moles of solute, और एन बी क्या होता है number of moles of sol, sol, solute, और एन ए क्या होता है number of moles of solvent, और N B number of moles of solute, ठीक है। तो ये होता है एन ए और एन बी। तो पहले में जिसका निकालना होगा, जैसे इसमें एक्स ए निकालना है तो यहाँ पर हमने ऊपर एन ए लिख दिया। अगर हमको क्या निकालना था, अगर हमको एक्स बी निकालना होता तो यहाँ पर एन बी हो जाता, पर नीचे टोटल आएगा, नीचे का सिंपल है टोटल आएगा। तो इसकी एक बार डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Mole fraction is defined as the ratio of number of moles of one component यानी कि सॉल्वेंट या solute to the total number of component, यानी कि फिर से सॉल्वेंट प्लस सॉल्यूट, इसमें दोनों प्लस होंगे नीचे में और ऊपर में किसी एक जिसका निकालना होगा वो होगा। It is represented by X, ये जो है, और ये यूनिटलेस होता है क्योंकि देखो दोनों में ऊपर ऊपर सेम चीज़ें हैं, इसलिए यूनिटलेस होता है और डायमेंशन लेस भी होता है। इसमें डायमेंशन की तो हम बात ही नहीं करते केमिस्ट्री में, है ना, क्योंकि ये तो केमिस्ट्री है यार, इसमें कहाँ डायमेंशन आएगा, ठीक है, पर फिर भी बता दिया। Then आता है अपना पार्ट्स पर मिलियन, पी पी एम, नई चीज़ है आपके लिए। इससे पहले वाली जितनी भी चीज़ थी वो आपने पढ़ी होंगी इलेवेंथ में, पर ये तो नई चीज़ है बिल्कुल, जिसने नहीं पढ़ी तो उसके लिए मैंने पढ़ा दिया। तो पी पी एम क्या होता है, it is defined as the ratio of mass और volume of solute to the millions mass और volume of solution. It is represented by P P M and unit is also P P M. It is applicable for both solid and liquid. अभी तक जिसने हमने पढ़े इसको छोड़ के बाकी सब या तो सॉलिड के लिए या लिक्विड के लिए, पर ये है पहला जो, जो कि सॉलिड लिक्विड दोनों के लिए, ये भी सॉलिड लिक्विड दोनों के लिए होता है। इसमें सिर्फ हमको मोल्स पता होने चाहिए, है ना, तो सॉलिड के भी हो सकते हैं, लिक्विड के भी हो सकते हैं, गैस के लिए भी हो सकते हैं, ठीक है। और पीपीएम को कैसे करते हैं, मास ऑफ सॉल्यूट यानी कि क्या, मास ऑफ सॉल्यूट यानी कि क्या, यानी कि डब्ल्यू बी, डब्ल्यू बी होता है ना मास ऑफ सॉल्यूट, अपॉन में मास ऑफ सॉल्यूशन यानी कि W A plus W B into ten to the power six, ठीक है। और वॉल्यूम के लिए ये तो था किसके लिए, सॉलिड के लिए, ये अब आ गया लिक्विड के लिए, क्या, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट अपॉन में volume of solution into ten to the power six. Ten to the power six होता है मिलियन को, है ना, इसलिए P P M parts per million मतलब पार्ट इन मिलियंस, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, पढ़ते हैं नेक्स्ट।
तो आज की आ चुकी है लास्ट चीज़ जो कि इफ़ेक्ट कर सकती है किसी भी तरह से, आ, किसको, जिससे हम डिफाइन कर सकते हैं सॉलिड, लिक्विड या फिर गैस। तो आज की लास्ट चीज़ आ चुकी है हमारे पास फॉर्मेलिटी। तो फॉर्मेलिटी क्या होता है? It is applicable for ionic solution. Ionic solution अभी तक कोई भी जितने भी थे कोई भी आयोनिक के लिए नहीं था जिसमें आयंस हो, ठीक है। तो it is defined as number of formula mass of the solute dissolved in 1 litre is called formality. It is denoted by F, कौन सा कैपिटल वाला एफ, तो ये W B into thousand upon में F M into V in M L, यानी कि लिक्विड वाले के लिए ये लिक्विड आयोनिक सॉल्यूशन के लिए ही एप्लीकेबल है सिर्फ। इसमें क्या आता है, एन ए सी एल आ जाता है, के सी एल आ जाता है, तो एक तरह से सॉल्ट जितने भी हैं उनमें आयंस होते हैं, है ना, तो ठीक है। तो इसी के साथ ये वीडियो होती है हमारी ख़त्म। आगे अगली वीडियो में जो अगला पार्ट आने वाला है उसमें आप पढ़ेंगे वेपर प्रेशर, राउल्ट्स लॉ और उसको कैसे कैसे कौन कौन सी चीज़ें इफेक्ट करती हैं, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी वगैरह आपको अगली वीडियो में देखने को मिल सकता है या फिर उसकी अगली वीडियो में देखने को मिलेगा। और वीडियो बहुत जल्द जल्द आने वाली है, तो बने रहिए। Bye bye.